हेलो फ्रेंड, आज आपके साथ चलिए कुछ करते हैं किचन टिप्स शेयर। जब भी हम भिंडी बनाते हैं तो उसको काटने से लेके बनाने तक काफ़ी कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, उससे काफ़ी लस रहता है। तो जब आप भिंडी काटें तो उस टाइम पे आप चाकू पे यदि नींबू लगा लेते हैं ना तो उसमें लस बिल्कुल नहीं आएगा, बहुत आराम से भिंडी कट जाएगी। दूसरी चीज़, जब हम भिंडी बनाते हैं तब भी उसमें लस आता है। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि जब भिंडी को अच्छा तेल गर्म हो जाए तो भिंडी उसमें डाल दीजिए और कम से कम तीन से चार मिनट तक उसको हाई फ्लेम पे इस तरह से चलाते रहिए। मतलब थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहे और आप देखेंगे कि इसका लस पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। फिर इसके बाद जो है तो आपको जो भी मसाले वगैरह डालना है तो वो डाल दीजिए। एक चीज़ हमेशा याद रखिए कि जब भी आप भिंडी बनाएँ तो पहले इसमें नमक ना डालें, क्योंकि उसके कारण मॉइस्चर होता है, मॉइस्चर से फिर उसमें लस आने लगता है। तो देखिए इधर पर जब भिंडी काफ़ी अच्छे से बन गई है तो फिर ऊपर से आप नमक डाल दें, इससे बिल्कुल भी जो है तो लस नहीं आएगा। तो इस तरह से आपको बता दें कि भिंडी शुरू से अंत तक जब आप काटते हैं तब से लेके आखिरी तक उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है। इसके बाद भिंडी को कभी भी आप ढक के ना पकाएं। यदि ढक के आप पकाते हैं तो उसका कलर जो है हल्का हो जाता है, उतना अच्छा कलर नहीं आता है। तो भिंडी बनाते समय इन चीज़ों को आप ज़रूर ध्यान रखिए। इसके बाद दूसरा जो टिप्स आपको बताया कि जब आप कढ़ी बनाते हैं तो कभी-कभी कढ़ी फट जाती है। तो जब भी आप इसका घोल तैयार करें, करें दही और बेसन में, तो इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लें कि लम्स वगैरह ना पड़े। और इस टाइम पे ही यदि आप नमक डाल देते हैं और इसमें आप दही, मठा, छाछ जो कुछ भी डालते हैं तो इसमें डाल दीजिए। और फिर उसके बाद आप कढ़ी को बनाएंगे तो कभी भी कढ़ी जो है तो आपकी फटेगी नहीं। देखिए इस तरह से इसमें नमक आप पहले से ही डाल के तैयार कर लीजिए। या दूसरी बात, जब आप कढ़ी बना रहे हैं उसके मसाले जब आप छौंक देंगे देखिए इस तरह से, तो इसमें आप एक गिलास पानी डाल दीजिए और फिर उसके बाद यदि आपने जो घोल बनाया है तो उसको डालेंगे देखिए इस तरह से, तब भी आपकी कढ़ी कभी नहीं फटेगी। तो इस तरह से बता दें कि तीन से चार चीज़ें ऐसी हैं कि यदि आप इनको फॉलो करेंगे तो कढ़ी काफ़ी अच्छी बन के तैयार होगी। और कढ़ी को हमेशा कंटिन्यू चलाते रहिए जब तक उसमें उबाल ना आ जाए। यदि आप छोड़ देंगे तब भी कढ़ी फट जाएगी। तो देखिए इस तरह से ये तीन टिप्स यदि आप करते हैं तो आपकी कढ़ी बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगी, कभी भी ये फटेगी नहीं। और देखिए इधर पर जब तक हमने इसको चलाया है जब तक कि इसमें बॉयल नहीं आ गया है।
तो इस तरह से ये जो है तो बन के तैयार है। अब तीसरी चीज़, जब कभी आपके यहाँ मेहमान आ जाते हैं या आप वर्किंग है, सुबह टाइम आपको जल्दी जल्दी काम करना होता है, तो आप इस तरह से कुछ मसाले जो हैं, जैसे लहसुन है, टमाटर है, प्याज है, अदरक भी इसमें आप डाल सकते हैं। इन सभी चीज़ों को आप पीस लें अच्छे से और इसके बाद जो है तो पीसने के बाद इनको आप तेल में डाल के कढ़ाई में अच्छे से फ्राई कर लें। देखिए इधर पर हमने पीस लिया है, बिल्कुल फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। अब इसके बाद जो है तो कढ़ाई में तेल डाल के इसको अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसमें तेल अगल-बगल से ना छूट जाए और इसमें बिल्कुल भी नमक आप ना डालें और फिर इसको ठंडा करके एयर टाइट डिब्बे में फ्रिज में रख दें तो ये आराम से 10 से 12 दिन तक चल जाएगा। नींबू बहुत सारे हमारे यहाँ आ जाते हैं और दो चार दिन के बाद ऊपर से ये काले पड़ने लगते हैं और सूखने लगते हैं। तो बस इनको आपको क्या करना है कि इनको डिब्बे में इस तरह से डाल दीजिए एयर टाइट में और साथ में इनमें पानी भर दीजिए और साथ में डिब्बे को टाइट बंद करके आप फ्रिज में रख दीजिए। आराम से 10 से 15 दिन तक आपके जो नींबू हैं तो वो आराम से चलेंगे, बिल्कुल भी ये काले नहीं पड़ेंगे और सूखेंगे नहीं। बस इनको देखिए इस तरह से करके और आपको फ्रिज में इनको रख देना है। तो ये छोटी-छोटी सी जो टिप्स हैं किचन की, यदि आप फॉलो करते हैं तो आपके किचन का काम जो है तो काफ़ी सरल हो जाता है, काफ़ी ईजी हो जाता है। और इसके बाद जो है देखिए ये आटा आपका बच जाता है यदि, तो इसको आपको क्या करना है कि स्टील के डिब्बे में रख दीजिए या फिर आप कांच का भी बाउल ले सकते हैं और इसमें आप जो है तो इस तरह से ऑयल का हाथ जो है इस पे लगा दें और अच्छे से इसके ऊपर ऑयल को चारों तरफ से लगा दें। इससे क्या होगा कि आपका जो गुदा हुआ आटा है तो वो बिल्कुल सॉफ्ट होगा और जब भी आप फ्रिज से निकालेंगे और रोटी बनाना चाहेंगे तो बिल्कुल सॉफ्ट आटा आपको मिलेगा और रोटी भी काफ़ी अच्छी आपकी सॉफ्ट बन के तैयार होगी। नहीं तो यदि आप इसी तरह से आटे को रख देते हैं तो आप देखते होंगे कि ऊपर उसमें पपड़ी जम जाती है और रोटी भी सॉफ्ट नहीं बनती है। बस इसको डिब्बे को बंद करिए और इसको आप फ्रिज में रख दीजिए। चलिए अब देखते हैं कि अगली टिप्स अपनी कौन सी है। जब हम बिस्किट खोल के रखते हैं तो क्या होता है ना कि वो उनमें मॉइस्चर आ जाता है और बिल्कुल वो सौगी हो जाते हैं। तो इनमें आपको क्या करना है कि इस तरह से चावल ले लीजिए एक डिब्बे में। डिब्बा आपका एयर टाइट होना चाहिए और इस तरह से इसमें जितने भी बिस्किट हैं तो उनको आप रख दीजिए। बिल्कुल थोड़ा सा चावल लीजिए और इसमें आप बिस्किट रख दीजिए और एयर टाइट बंद करके रख दीजिए। तो आपके बिस्किट जो है तो हमेशा कुरकुरे बने रहेंगे, कभी भी इनमें मॉइस्चर नहीं आएगा। और बस इनको कहीं पर भी आप रख देंगे तो इस तरह से आपका काफ़ी समय तक ये आपके बिस्किट जो हैं तो कुरकुरे बने रहेंगे।
और इनको जब भी हम किचन में कोई काम करते हैं तो बहुत छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं जिनको हम करना भूल जाते हैं और साथ में हमारा सामान जो होता है ख़राब हो जाता है। अब इसके बाद आते हैं, जब हम कढ़ी बनाते हैं तो जब हम उसकी पकौड़ी, भजिए जो भी कुछ आप कहते हैं उसको हम बनाते हैं तो वो जब हम कढ़ी में डालते हैं तो सॉफ्ट नहीं बनती है। तो इसके लिए आपको बस इतना करना है कि जब आप भजिए या पकौड़ी का जो भी बैटर तैयार कर रहे हैं तो उसमें आप एक चुटकी भर सोडा डाल दीजिए और साथ में थोड़ा सा नमक डाल दीजिए और इसको अच्छे से फेंट के चार से पाँच मिनट तक के लिए रख दीजिए। उसके बाद जब आप भजिए बनाएँगे तो ये भजिए उस टाइम पे तो काफ़ी कुरकुरे और अच्छे बनेंगे। और इसके बाद जब आप कढ़ी में डालेंगे ना तो अक्सर ये होता है कि जब हम कढ़ी में डालते हैं तो उतने अच्छे सॉफ्ट नहीं होते हैं, लेकिन जब आप ये सोडा डालेंगे तो ये बिल्कुल सॉफ्ट बन के तैयार होंगे। इसके बाद मसाले में हमारे कभी-कभी स्वाद नहीं आता, सोचते कि क्या कुछ नया करें कि सब्जी में कुछ अलग से टेस्ट आ जाए। तो इधर पर सबसे पहले थोड़ा सा तेल ले लेंगे। तेल को अच्छा सा गर्म हो जाने के बाद जो खड़े गरम मसाले हैं जैसे कि लौंग, इलायची और साथ में दालचीनी, तेज़पत्ता, इन सबको डाल देना है और साथ में लहसुन, टमाटर और प्याज को आप डाल दीजिए और ज़्यादा इनको फ्राई नहीं करना है, बस इतना ट्रांसपेरेंट इनको करके आ, कर लेना है। और फिर इसके बाद जो है तो इसको ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद जो है तो आप इसका एक पेस्ट तैयार कर लीजिए और प्याज जब ठंडी हो जाए उसके बाद ही इसका पेस्ट तैयार करिए। देखिए पेस्ट बन के तैयार है। जब आप इसकी सब्ज़ी बनाएंगे ना तो सोचिए कि आपकी सब्ज़ी का जो स्वाद है तो वो दुगना हो जाएगा। तो इस तरह से आप मसाले को, प्याज को फ्राई करके उसके बाद मसाला तैयार करें। जब धनिया वगैरह आ जाती है तो क्या होता है कि वो सड़ने गलने लगती है, हरी मिर्च हुई, धनिया पत्ती हुई, तो इनको क्या करना है कि इस तरह से आपको एक एक पत्ती करके निकाल देना है, उसमें सड़ी गली पत्तियां बिल्कुल भी ना हो और साथ में इनमें गीलापन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। गीला यदि आप फ्रिज में रखेंगे तो वो तुरंत सड़ जाएंगी। इस तरह से सड़ी पत्तियां निकाल दीजिए। इसी तरह से मिर्च में करना है और बस इसके बाद इसको बिल्कुल ड्राई हो जाने के देने के बाद जो है तो देखिए बिल्कुल ड्राई हो जाना चाहिए, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसके बाद एक कंटेनर लेंगे, उसमें पेपर नैपकिन लगा देना है इस तरह से। और जितनी भी धनिया पत्ती आपने तोड़ी हुई है तो इसको बस आपको इस तरह से रख के और ऊपर से इस तरह फोल्ड कर दीजिए। आराम से आपकी 10 से 15 दिन तक तो जो धनिया पत्ती है ना तो वो चलेगी। और बस इसको अच्छे से पैक करके फ्रिज में रख दीजिए। इसी तरह से आपको हरी मिर्च को करना है। हरी मिर्च के पीछे के डंठल जो हैं उनको निकाल दीजिए और यदि एक भी सड़ी गली मिर्च है तो उनको बिल्कुल अलग कर दीजिए। फ्रिज में सब्जी रखते समय उसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो चलिए बताना आपको बारी आपकी है कि आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा।